हेलो विल्कम यॉल इंस्टेडी दर्बाद हाई दिस इदिशेक टिवारी हेलो गाईज विल्कम यॉल इन आर चैनल यहाँ पर आज हम कल जो एक्जाम होना है एसस्ट का वहाँ पर लगबग पचास कोश्चन डिसकस करेंगे विच वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एस फार एस और ट्मॉर्व एक्जाम इस कंसर्ण यहाँ पर 90 परसेंट चांसें कि इन में से ही बहुत सारे कोश्चन आपके आ सकते हैं यह वो कोशन है विच आर रिपीटेड मल्टीपल टाइम्स इंद बोड एक्जामेशन अभी तक जतने भी बोड एक्जामेशन पिछले पाच्छे साल में वहाँ पर जो कोश्चन सबसे जादा बार आये हैं जिनकी फ्रिक्वेंस नो लोंगर रेते इस आइडिलिस्टिक लिबरल देमोग्राटिक सेंटिमेंट बट बिकेम अनेरो क्रीट विद लिमिटेड एंड बिसक्ली वाट दो 19th century में नेशनलिजम जो इडिलोजी थी उसमें लिबरल डेमोग्राटिक सेंटिमेंट जो थे वो कम हुए और बिकेम नेरो क्रीट विद लिमिटेड एंड जो इसका आंसर दूरिं दिस पीरिए नेशनल ग्रोप बिकेम इंप्रीजिंग लिए इंटोलरेंट फीच अज लिए बलकन बलकन रीजन जो था यह वह रीजन था जहां पर जितने भी आसपास की कंट्री थी वह चाह रहे थी कि उस पर्टिकुलर रीजन में किसका दब्दवा हो हमारा क्यों क्यों कि बलकन रीजन वह था जो समुद्र के पास था और प्रटिकुलर पीरड सबसे सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब यह सबसे पहले आप सबको पता होगी 1915-1919 यह देट हम मानते हैं इंडिया नेक्स आता है इट लेट टो यूज इंक्रीज इन डिफेंट डिफेंस एक्सपेंडिचर आप सबको पता है कि जब फर्स्ट वर आया था निटिन फर्टीन में तो इंडिया किस के कभणे में था इंडिया उ संडर्वी पैसाथ जितना अभी पैसा था जितना अभी हमारे पास impos से जिसी फॉर्म में रेविन्यू के फॉर्म में पैसा आ रहा था वो सब कहां जा रहा था एक्सपेंट खर्च हो रहा था डिफेंस में फ़स्ट वर्ल्ड वर जब चल रहा था सुरू तो बहुत यह प्राइज इंक्रीज सारे का अपने देखा वर के कारण क्या हुआ महिंगा से और महिंगा हो गया विलिजस वर कॉल्ड अपन असप्लाय सोलजर्स और फोर्स रिकूट्में इन रूरल अरियास कॉस्ट वाइड इस्प्रेंट एंगर क्रॉफ फेल्ड इन मैं पार्ट्स फिंडिया रिजल्टिं इन एक्यूट इस्टोरेज आता है नेक्स आत इंट्रिद्टिंट्ट्र इंटिटी एमंग्स फ्रेंच पीपल इस चैप्टर से राइज आप नेशनलिजम इंडिया तीसरा आपको करना है तो ग्लोबलाइजेशन वाला चैप्टर कर लेना दो टौपिक उसमें आ रहे हैं प्रिंट कल्चर नहीं भी करोगे तो चलेगा प्रिंट कल्चर और वस्याद रखना पहली प्रिंटिंग मशीन जो है किसने बनाई थी कहां पर बनी थी उससे कौन सी पब्लेश होई थी सबसे पहली जो प्रिंट हुई थी यह सारी चीज़ा पढ़ लेना क्योंकि एक नंब आपके अंदर क्या जन्रेट होती है नेशनलिजम की फीलिंग जन्रेट होती है फिर आप क्या करते हो अपने देश के लिए लड़ना है स्टार्ट करते हो चाहे वो जंडा हो अलगरी हमने देखा था अलगरी का मतलब समझते हैं वहीं कि अधिया ऑफ ला पैट्री यह फादर्लेंड अन ले सिट्वाइन मतलब होता है था सिडिजन एंफिस दे नोशन ओफ यॉनाइट कम्यूनिटी एंज्व एक्वल राइट अडर कॉंस्टिटिशन सेकंड आता है न्यू फ्रेंच फ्रेंच फ्लैग बन गया था जो की ट्र है नहीं स्लोक्स स्लोक्स को हम हाइम कहते है इंटर्नल कस्टम दूटीज इंटर्नल कस्टम दूटीज एंड्यू वर एबॉलेस एन उनिफॉर्म सिस्टम और वेट और मैजर्स वर अडॉप्टेड आपने पढ़ा होगा एक क्वेशन और बहुत जादा इंपॉर्टेंट ह इसमें है कि नहीं मुझे नहीं पता भी लेकिन एक कोशन जरूर पढ़ लेना नैपोलियोने कोड तो मोस्ट इंपॉर्टेंट को सिविल कोड भी कहते थे लेकिन चुकि वो नैपोलियन ने इंटर्डूस किया था नैपोलियन वस वेरी फेमस पॉस्टनाइल्टी जो हम इस इसके अलावा आपने देखा होगा जो जॉल्डूरीन था उसने एक और चीज क्या की थी अठाईस वहाँ पर क्या थी करेंसी थी जिसको एवेलेस करके उसमें दो करेंसी में कनवर्ट कर दिया था समझ आ रहा है एक देश में जितनी कम करेंसी हो ज्यादा अच्छा है एक ह हो तो बैस है लेकिन वहाँ पर उस समय 28 से 2 करना भी बहुत बड़ा एडवांटेज था उस कंट्री के लिए नेक्स्ट कोशन वाट डूवी नीड या वाइड वी नीड तो एक्स्पेंड फॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट इन इंडिया एक्स्प्लें अब से पहले आता है मन जैसे हम लाला के scrap कहळें कै लोग च्छी बहुए नाम का बहुत टो लोग क्या कते है या एक माला impacting की मुवी देखी देखी होगिए तो फूरे जैजरी जमीन है वो लोग गर्भी रखते हैं अपना सोना जवारा त 1890 को कुछ पैसे देते हैं away वो पैसा इंसान चुका नहीं पाएगा कभी क्यों नहीं चुका पाएगा क्योंकि उसका रेट ऑफ इंट्रेस्स इतना होता है कि बैंक वालो तब को नहीं पता होता है मतलब करोगे जमीन और उनकी चीजना estwini को देते हो इसकी अलावा क्या करोगे आप वह पैसे चुकाने के दूसरा लोगे थीसरा लोगे ॅगरुव livro फावज जाओगे उस चीजों में चुछत इन चीजों से बचना है तो government क्या करती है formal credit देती है the system of formal credit या formal sources of credit क्या होता है यह formal sources of credit basically होता है जब government खुद के institutions मनाती है और आपको loan provide करती है in return of what आपको security के form में आपको क्या देना होता है collateral what is collateral collateral एक ऐसी चीज़ होती है जो बेच के government वो पैसा वापस ले ले government मतलब whichever institute जहां से आपने लोन लिया है let's say bank तो लोन के लिए collateral मतलब collateral ज़रूरी है ना यार किसी को भी तो इन देंगा हो मूठा और आ गए loan देदो ऐसे कैसे देदो please provide me something so that I can provide you the loan तो collateral एक ऐसी चीज़ होती है so इसकी बहुत ज़रूरी ज़रूरी है लेकिन बैंक में लोग अक्सर इसली नहीं जाते because there are very formal things जैसे फुनाम ही है paper work बहुत होता है और बिचारे जो गाउं में रहने वाले लोग है वो डरते है paper work से मेरी जमीन ही मेरे अपने नाम पर ना करवा ले and many more things तो इसके लिए किसान credit card आपने सुना होगा एक बार paper work करो it's very easy process और easily आपको क्या मिलेगा लोन मिलेगा हर साल दो लाक उसकी शायद लिमिट है अब बढ़के पांच लाग होगी होगी हो गई है ठीक है apart from that आप ने देखा mobile banking चालू हो गई है mobile banking से मेरा मतलब mobile banking नहीं mobile banking से मतलब है mobile ATM जैसे गाड़ी एक जैसे दूसरी जार ट्रेवल करती है उसमें easily पैसे आप निकाल सकते हो रख सकते हो ठीक है यही सारी चीज़ा लिखी है पढ़ लें आप इसको नेक्स आता है आपका democracy is based on the idea of deliberation and negotiation examine the statement यह particular question जो है outcome of democracy का है मैंने कल एक वीडियो बनाया था outcome of democracy का उसमें चीज़ बताई भी थी आपको कि इस chapter से इस type की question आते है एक line लिखी होगी उसको आपको examine करना है उसको आपको explain करना है ठीक है तो उसका explanation देख लेता है democracy is based on the idea of deliberation and negotiation but not obvious a deliberate democracy gives importance to deliberation and public opinion democracy में ही public opinion लिये जाते है ना आपकी बात होती है आपको problem ही you can put your points there in front of the people people कौन है representator of the government representator of the government कौन है MPs and MLA's the democratic government will take more time to follow procedure before arriving at the decision is the democratic government which is a decision taking जोसकी power होती वह बहुत डिले होती है बहुत लेट होती है लेकिन जो decision होता है वो सब को देखके बनता है जिसमें क्या होता है minimum लोगों के लिए problem होगी लेकिन maximum लोगों के लिए effect होंगे ठीक है अगर गलत होगा तो mass mobilization होता है जैसे आपने देखा धरना जैसे अभी आपने farm bill last year देखा होगा farm bill लोग को पसंद नहीं आए तो लोगों ने क्या किया mass mobilization किया finally that bill is removed तो democracy में यह फायदा है dictatorship में यह नहीं होता है democracy ensure that decision making will based on norms and procedure कुछ भी नहीं कर लोगे whatever norms are there in our constitution accordingly यह सारी चीज़ होंगी transparency as person have the right and means to examine the process of decision making next आता है it follows procedure and it accountable it is accountable to the people whatever government is doing they are accountable to the people accountable मतलब answerable to the people आप जो भी चीज़ करते हो आपको बताना होता है लोगों को जिनने आपको जिताया है अगर नहीं बताओगे गलत काम करोगे पांच साल तक तो आप रह लोगे पांच साल के राद फिर आपका exam होगा उस exam को क्या कहते है एलेक्शन जो कि अभी है अगले महने तो तो उसी में इनका पता चल जाएगा कि आपको रखना है या नहीं रखना है नेक्स देमोक्राटिक गवर्मेंट डेवलप mechanism for citizen to hold the government accountable getting next आता है the place where इंडिया और इंडियन National Congress session was held in December 1920 December 1920 में इंडियन नेशनल Congress का session कहा हुआ था it was held at Kolkata next आता the place where salt law was broken by Mahatma Gandhi Mahatma Gandhi salt law कहां से ब्रॉक किया था तो आपको पता होना चाहिए salt salt law कब हुआ था 19 कब हुआ था 1930 ठीक है कहां से कहां तक हुआ था तो सावर्मंथी आश्रम टू दांडी दांडी कहां है दांडी coastal area in Gujarat याद रखना coastal area Gujarat तो को इसके नीचे मैप होगा उस मैप में बता दे रहा हूं यह this is the location of Dandy fine यह दांडी की location है यह this is the location of Dandy fine Gujarat में कितना चला था 240 mile चला था this is the location of D sincerity कितना चला था 240 माइल चला था 240 में कितने दिन में चला था 24 Daze में चला था एक धिन में दस मान चलता था अपने साथ वो 72 32 delegates लेके गए थे finally बढ़ते बढ़ते काफला बढ़ता गया वो चलते रहा है काफला बढ़ता रहा रात में जहां रुखते थे वहां से दूसरे दन हजारों लोग और साथ में आजाते थे समझ आ रहा है दांडी गए समुद्र का पानी निकाला गरम किया ओबाला जूँनल को दर्श आता है दूसरा आता है क्या आप मुझे मैसेश करके बता है ठीक है वट इस्टेर निजरी टेरिनिजम क्या होता है यह सब्सक्राइब। पावर शेरिंग पावर शेरिंग में जो हमारा सेकंड टॉपिक था डट वोज स्वी लंका की जब हमने बात की ती तो आता है आपका कि आता है एक बाट देख लेना तो basically question क्या what is majoritarianism how can you say that Sri Lankan government had a majoritarian attitude in its policy basically majoritarianism क्या होता है ncrt है अच्छी definition लिकिये अब लिएटाइट कमुनिटी शुद बे अबल टो रूल अ कंट्री इन विचेवर वे इद्वाइट वाइड डिस्रिगारडिंग दिशेज इए उप उनको जिस तरीके से देश्की गुवर्मेंट चलानी है वो चलाएं, regardless, मतलब बिना सोचे की माइनॉरिटी को इससे फायदा हो रहा है या नहीं हो रहा है, मतलब उनकी कोई चीजों से मतलब नहीं है, हमें से खुब से मतलब जो मिहार्टी में पीपल है और उनके लीम को काम करेंut Here होता है Migjordiarism जो कि हहाँ पर से आंख यहां पर किया थे? तमिल्स थे? वो बिसीकली होहाँ पर zeroözु purl fees में टो मिजारिटि इरिन्जम is its crimin का in 1956 I have a Baptist एक्ट तु रिकॉगनाई सिंहाला एस ओन्ली ऑफिशल लेंवेज दस डिस्रिकार्डिंग तमिल वहाँ पर बोलने वाले लोग है गुवर्मेंट ऑल्सो अमेंडेट स्री लंकन constitution multiple time foster Buddhist religion उनने जवरन बोला कि आपको Buddhist religion को ही follow करना है apart from that what they were saying कि वहाँ पर constitution एक बार नहीं कई बार change हुआ multiple times और वहाँ पर jobs नहीं होती थी तमिल्स के लिए ठीक है जो इंडिया से कहते हैं जो हहाँ पर रहते हैं जो सिंहाला people है they were only allowed to take part in the government vacancies और वहीं institutional reform institutional reform से मतलब क्या है enlist various institutional reform taken by the Indian government to bring about improvement in agriculture agriculture chapter भी आ गया a step taken by the government to bring about improvement in agriculture are termed as institutional reform important है उसके बाद आता है collectivization collectivization and consolidation of land holding to make them economically viable दूसरा आता है corporation with farmers and evolution of zamindari system system जमिंदारी system जो आप अगले साल फिर से अगले के अगले साल 12th class में अगर कोई commerce subject पढ़ता है तो उसको इंडियन economics है उसमें जमिंदारी system क्या था in detail we will want to study यहाँ पर आप बस इतना समझो जमिंदारी system अच्छा नहीं था जिसको abolish किया गया ठीक है establishment of gramid bank corporation cooperative societies and bank for providing loan facility to the farmer at lower rates of interest वही किसान credit card इसी से आया ठीक है इसी से आप ने देखे होंगे villages में बहुत सारे किसान banks भी बन गया किसान bank से था villages में बन गया है gramid जैसे आप कहते हो ठीक है special weather bulletin and agriculture programs for farmers when introduced on radio and television अभी भी आता है दूरदर्शन निकालोगे यह सारी चीज़ें चलती है announcement of minimum support price msp msp वो होता है जिसमें government आप से बादा करता है कि मैं आप थाना आज minimum इत्ते रुपए में तो खरीदूंगा ही ठीक है next question why do many historians have argued that print culture created the condition within which french revolution occurred important question print culture से मैंने बताया था print culture अगर आपने अभी भी नहीं पढ़ा है तो यह कुछ question जो इसमें दिये जरूर से पढ़ ले ना इसी से question आने के chances है क्या बोला है why do many historians have argued कई लोग ऐसा क्यों बोलते कि print culture एक बहुत महत्रून काराण है french revolution होने का तो आपने बुक पढ़ी होगी सब्सक्राइब का नाम सब्सक्राइब करता है जैसा लिखा है वैसा हम उसे करते हैं लेकिन थोड़ा सब्सक्राइब करते हैं यह सारी चीजों कारण बोला इसी के लावा एक और में और कोश्यन है what role did print play in occurrence of french revolution in 1789 सेम कोश्यन और में लखा आंसर आपको एक ही लगना है क्या लगना है print played a major role in providing different perspective to the people of France France के लोगों को बताया print culture print culture सबसे अच्छा माध्यम होता है that time televisions इतनी यादा नहीं होती थी print culture paper newspaper article से publish करो लोगों को पढ़ाओ कि क्या कहना चाह रहा है print did not directly shape their minds but it did open up the possibilities of thinking differently आपको सेम तरीके से नहीं सुचना आपने देखा है Martin Luther, Martin Luther साथ ने कुछ चीज़ा कहीं थी against what? against the orthodox christianities, ठीक है? और terrorist है उसके बाद उनको क्या कर दिया था अलग कर दिया गया था एक्जाइल प्रिंट पॉप्लराइज दा आइडिया ऑफ अनलाइट्मेंट thinkers दा रिटेन ओफ वाल्टायर एंड रूसो तू इंपॉर्टन परसन वर रीड वाइडली यह क्लास 9 के फ्रेंच revolution में भी आपने पढ़ा होगा है ठीक है और दोस वू रीड इस बोक्स सौथ वर्ल्ड थू न्यू आइज मतलब बेसीकली चस्मा देखो है एक ग्लास का पानी पानी से बहरा हुए ग्लास है उसमें आधा पानी है तो सम पीपल विल से कि वह आधा खाली है सम पीपल विल से वह आधा भारा है और कुछ लोग बोलेंगे वह पूरा भारा है आधा पानी से आधा हवा से समझ में आ रहा है तो it depends on the thinking what type of glasses you have worked आपने किस तरीके का चस्मा पहना है ठीक है रीट करने ना बेटा अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम लगती है you can read this particular PDF और PDF में आपको टेलीग्राम ग्रूप में डाल दूंगा I'll share the telegram link with you all नीचे discussion में है description which five provisions of the constitutional amendment of 1992 really strengthened the third tier of democracy in India explain basically they are talking about किसकी बात कर रहा है decentralization in India decentralization इंडिया 1992 में 73rd and 74th constitutional amendment पढ़ाया था ठीक है 73rd constitutional amendment जिसमें किसकी बात की गई है इसमें बात की गई है पंचायती राज की 74th constitutional amendment जहां पे बात की गई है किसकी local level government की समझ में आ रहा है पंचायती राज सिस्टम municipal corporation and municipalities पंचायती राज 73rd constitutional amendment 1992 74th constitutional amendment 1992 जिसमें municipalities and municipal corporation आया था इसके बारे में detailed video बनाया है वो आप चेक कर लेना ठीक है कि टेक देश्क्रीन शॉट और इसको रेट भी कर सकते हो देखो लेखा हुआ है major strength towards decentralization is strengthening the third tier for third year taken in 1992 work these are the thing the destruction of biodiversity is highly correlated with the loss of cultural diversity क्या बोल रहा है destruction of biodiversity is highly correlated with the loss of cultural diversity give four facts to support this statement again this type of question कल के paper मैं आप यह support the statement examine the statement इस टाइप की कोशन दो तीन देखोगे हमेशाद रखना वही कोशन लोगो को कठिन लगते हैं ठीक है और एक दूसरी चीज़ी बता रहो whatever answer you will going to write write it in points SST के paper में आप पॉइंट इमांसर लिखेंगे मैंने जितने भी आपको यह पीटी में जितने भी आपको आंसर देख रहा होंगे more than men for women we are the major responsibilities of basic subsistence needs with the depletion of these resources the drudgery of women increasing for for they had to work for more than 10 km to collect these resources basically लकडी यकडी लाने के लिए उनको बहुत जादा दूर तक जाना होता था और of collect करके लाने होती ते लखडिया and many more thing the indirect impacts of degradation example drought or flood etc also hits the poor to the hardest ठीक है next आता है poverty is a direct outcome of environmental destruction what is collateral important अभी तुम लोग को discuss किया था collateral क्या होता है एक asset होता है जिसको बेचके government क्या कर सकती है भरपाई कर सकती है why do lenders ask for collateral while lending explain अपनी गाड़ी अपनी भैस अपनी बक्री यह सारी चीज़ा रख देते थे ठीक है जो भी इनके पास है इसको बेचके वो खमालेंगे इस आप पढ़ लेना आप explain the causes of the great depression in the US between 1929 to 1930 वी वी आइंप question from this particular chapter जरूर से इसको पढ़ लेना ठीक है agriculture over production इसमें हुआ था US loan crisis यह सारी चीज़ आई थी इनको एक बार मैं explain कर लेना तीन मांक सा कुछ शना सकता है do write these points what problem was faced by the Indian cotton weavers in 19th century describe जो इंडियन cotton weavers थे उन्हें 19th century में क्या क्या problem face की तो आपको पता है 19th century में क्या हुए था industrial revolution जब industrial revolution आया तो क्या आ गया था machine आ गई थी इनसान अब काम नहीं करेगा कौन करेगी machine इनसान पहले कई जगों पर एक कपड़ा बनाने के लिए जो आपकी शर्ड बनती है वो बनने के लिए कई जगे जाती थी और कई लोग उसमें involved होते थे आप क्या हुआ एक छट के नीचे सारा कुछ होने लगा तो इ इंसान जो बनाएगा हो महगा बनेगा ऐसे एफेक्ट हुआ एक बार रीट कर लेना सेंटिंग इस देर नेक्स डेमोक्रसी स्टेंट मच सुपीरियर तो एनी अधर फॉर्म अब गॉर्मेंट इन प्रमोर्टिंटी और फ्रीडम और इंडिविजल सपोर्टे स्टेट्में तो यह जरूर से पढ़ लेना कल भी बताया था आज पर बता रहा हूं क्या बोलगा डिमोक्रसी जो है वो सबसे अच्छे टाइप की गवर्मेंट होती है जहां पर आप इंसान की डिगनिटी और फ्रीडम को बढ़ाते हों सिंपल सी बात है यह डिमोक्रसी है जहां से आप आपको as an object to the citizen का दर्जा मिला आपकी बास सुनी गई आपको इज़त दी गई आपको fundamental rights दिए गए आपके पास constitution है यह कब possible हुआ when we have a democracy answer of this is there एक बरेट कर लेना ठीक है in what ways government can increase employment in the rural sector important है rural sector में government कैसे employment बढ़ा सकता है ठीक है तो आपने last year वे एक chapter पढ़ा होगा same chapter इसी में यहाँ पर mega project लगा सकते हो dems ने बना सकते हो promote कर सकते हो locate कर सकते हो industries को industries लगा हो नौकरी जाना मिलेगी टर्श्री फैसिलिटीज उन एरिया में मतलब जो टांस्पोडेशन वेर हाउसिंग यह सारी चीज़ करो जो आपको service प्रवाइट करती है tourism को promote करो सबसे अच्छी चीज़ है और regional craft को वहाँ पर promote करो new services लगाओ like IT sectors and all SEZ एरिया गोसित कर दो अच्छी चीज़ के लिए वह एरिया अलॉट कर दियाता है कि उस पर्टिकॉलर sector से related कोई भी इंसान यहाँ पर आके सस्टे में जमीन ले सकता है यहाँ पर without any tax you can do your work वो company run कर सकते है समझ में आ रहा है इससे फायदा क्या होता है तो वहाँ के localites को सबसे आदा employment मिलता है सब्सक्राइब उस पर्टिकॉलर इरिया में क्या होगा डिबलप्मेंट होगा बहर से लोग आएंगे इन्वेस्टर साइंगे and many more things ठीक है लेट अडाता है डेमोग्रेटिक गोवर्मेंट इस लेजितिमेड गोवर्मेंट इंपर्टेंड देमोग्रेटिक गोवर्मेंट accountable government support the statement with the argument chapter outcome of democracy right side page दिया है पूरा वो paragraph एक बार पढ़ लेना वही आंसर है या तीन नंबर का आया तो तीनों पूछ लेगा एक बार में दो नंबर का आया तो एक पूछ लेगा किसमत अच्छे होगी तो पांच नंबर में यह पूछ लेगा तिक है तिस दा आंसर अगें डिटकॉन से कॉंचे कुएंसेस उफ एन्विर्मेरिमेंटल गिरिटेशन दो नौट रिस्पेक्ट नेशनल और स्टेट बांडरी ठीक है जिस्टिफाय थे स्टेट्मेंट क्या बोल रहा है जो एन्विरमेंटल डिरेशन होता है यह बिल्कुल अगर आप environment को डिग्रेट कर रहा हो it's a matter of the global world यह पूरे देश का वर्ड टॉपिक है तो आप देखते हो global summit होते हैं हर साल उस global summit deforestation land degradation इन सब की बाते हैं करते हैं एक बार रीट कर लेना आपको अंसर पूरे यहां पर है what are the various ways in which MNC set up or control production in other countries कौन कौन से तरीक हैं जिससे MNC set up होती है और control of production अदर अलग जगवा पर MNC set up करके कैसे हम कंट्रोल करते हैं production को यह question है basic है तो multinational corporation MNC का full form होता है set up their factories or production unit close to market where they can get a desired type of skilled and unskilled labor at low cost along with the factors of production this is the thing जहां पर आपको पता होता है कि industries कहां पर located हो यह सारी चीज़ों होनी चाहिए after ensuring these particular condition of MNC set up for set up different production unit in following ways by buying local companies of an area उस पर टिकर जैसे इंडिया में कोई company आई let's say कोई digital marketing company या कोई digital platform आया ओटीटी आया तो उन्हें क्या किया Jio at present room पहे तो Jio के साथ उन्हें क्या किया टेक कर लिया एक company के साथ वो आ गए ठीक है या उसको खरीद दिया कोई यह चोटी है तो by making partnership with the owner of the local companies वही Jio के साथ यह तो गर लिया उसके बाद by investing in local companies to increase the production of foreign product in any country किसी भी देश में उस country का शेयर तो इंडिया में सुजगी न क्या किया पैसा अब बाहर से सुजगी company भी हमारे हां के आ रही है भी करेंगे समझ आ रहा है globalization ना आता है study the picture given blow and answer the question that follows यह आपको जंडा देख रहा है बंदे मातर मेश में लेका है in the flag what does the lotus and the crescent moon represent to crescent moon देख रहा है lotus देख रहा है क्या represent करता है during this during which freedom movement was the flag design इसका answer देना इसका answer chapter number तुम लोग को बताते रहो second chapter of history answer आप लोग दें comment section में ठीक है answer यहां पर दिया हुआ है पहले ना देखा है पहले आप कोशिश करें कि आप खुद दर्शा है ठीक है जो कमल है वह 8 provinces को दर्शा रहा है जो आपका moon है crescent वह आपको आपको देशी मूमेंट जब इंडिया और बेंगोल की दो टुकड़े कर रहे थे इस पेंगल और वेस्ट बंगल वाट इस डैनास्टिक सक्सेश्शन इस इस इंपॉर्ट एं पर्टीकल पार्टी की लीडर अध्यक्शी यह कह ला था है डैनास्टिक सक्सेश्शन इस पु पूरा का पूरा गांधी परिवार चला रहा था अब हमने खड़के देख लिए वहीं पर चले रहा उस सपा समाजबादी पार्टी पिता मुलायम सिंग फिर बेटा आ गया तो चलता है ठीक है ऐसा यह सब नहीं होना चाहिए इसके बारे में भी कल मैंने वीडियो बनाया था डूबस दाट प्रेटिकलर वीडियो उसमें आपको डिटेल समझ आ जाएगी यह का अंसर भी है स्क्रीन शॉट लेलो देख लो इसलिए नमक को लिया था और नमक उनने जब लिया था उसके पहले उनने एक लाएन और कही थी उनकी आटो बाइगरफी में लिए लिखा है और हिस्ट्री कई सारी बुक में लिखा है कि मैं बालू उठाया था बालू मतलब रेट और उठाके बोला था कि मैं एक मुठी बालू से पूरे बिरिटिश सामराज जुकाव अलग कर सकता हूं या बिरिटिश सामराज का पतन कर सकता हूं यह महत्मा गांदी जी ने कहा था अन्नमा फिर उसका दो ठालिया गांदी जी हीरो तो थे क्यों ठीक है दिर डिफरेंट परस्पेक्टिव जन शूतियों पर नाया अगर बुक पढ़ो के तो आपको पता चलेगा अबाउट गांदी मैं किसी पॉलिटिकल पार पर उस बुक को जरूर पढ़े उस बुक का नाम है एक्सपेरिमेंटल विद्ट रुथ यह गांदी जी की आत्मकता है जरूर पढ़े उनने खुद लिखा है कि उनके साथ क्या क्या हुआ है को इंसान नहीं लिखता कि उनको क्या था इनने जो अपनी डेमांड की थी कितनी डेमांड की थी कि साथ सूत्री डेमांड थी ग्यारा सूत्री डेमांड थी साथ सूत्री डेमांड थी तो ग्यारा उन्होंने बताय थे पॉइंट नहीं मान रहा थे गांदी जी बोल रहा था अंसन करेंगे अंसन करेंगे अ सहले में कोई नहीं किया मठ जाो मत जागों सब लोग मतलब क्या है आंसी की मिंद्थ चले गया किसी न सुनी निया गया समने लग हो गया समय में आ रहा है को गांधी इरिवन पैं वेंडोंड टी की लिफोäftंवेंड मोमेंग के कीो ही दोपा दीस उप देना of department तो है question why the civil disoven moment was failed when it was launched second time गांधी जी ने जो वादे किया था पूरे नहीं किया बंद कर दिया था बहुत सारे लोगों को problem these are the question these are the differentiation जो आपको दिया non-corporation movement or civil disoven moment की बीच में difference किया है important है पढ़ लेना next आता है on the same on the same given map of India locate the following salem istil plant और kandla port ये करेंगे Gandhi Rajiv Gandhi airport ये दोने चीज़ करेंगे एक और video मैं भी बनाऊंगा जिसमें मैं आपको क्या share करूंगा ये सारे maps which are very very important as far as exam is concerned ठीक है ये mark कर देना mark the state which is the leading production of rubber South India ठीक है what has been the impact of globalization on Indian agriculture Indian agriculture globalization का क्या था तो आप ने देखा green revolution जो आया था globalization के थ्रूए आया था green revolution कौन है who is the father of green revolution तो Norman Borlaug is known as the father of green revolution अगर इंडिया की बात करते हैं ये worldwide है अगर इंडिया की बात करते हैं तो MS Swaminathan अभी recently दो मेने पहले इनकी death हुई है December में शायद इनका निधन हुआ है तो MS Swaminathan कहते हैं पिता जी किस चीज़ का हरत क्रांती green revolution का ठीक है जो कि इंडिया में आये था लिस दाउन थ्री practices that can improve Indian agriculture Indian agriculture को इंप्रूफ करने के लिए कौन-कौन से तीन तरीके हैं वो सब्सक्राइब चीज़ है this is the answer एक पर पढ़ लेना फाइदा हो जाएगा ठीक है next question आता है why did maternist describe Mazzini as the most dangerous enemy of our social order explain Mazzini Mazzini का पूरा नाम क्या है गुई सिर्पी मजिनी एक और था गुई सिर्पी गैरी वल्ली एक और था के बर यह तीन इनसान जो महानभूती है नहीं बहुत important रूल प्रे करते हैं जब इटली को इनने क्या किया था Unite किया था Unification of Italy important तीन कोशन पढ़ लेना Unification of Italy Unification of Germany और next आता है ब्रेटेन ठीक है France France कहां से आ गया no need to write France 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 कोई France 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 नहीं कहुंसा Germany Italy Britain यह तीनों question important एक कोशन आता है राइट शॉर्ट नोट है गुसीपी मजीनी अलग से लिख लो गुसीपी मजीनी गुसीपी गैरी वल्डी एंड के बर यह छे कोशन याद रखना आ सकते हैं इन शे में से एक तो आई जाएगा इसका अंसर नहीं लखा हुए यंग इटली और यंग येरॉप बिसिकली क्या है सीक्रेट ग्रोप से जो इनने बनाए सीक्रेट सोसाइटी इस इनने बनाए थे करने मुसीपी मजीन नहीं इन इतालियन रिए पढ़ लिए पढ़ लेना वाटर को फ्रेश वोटर नाली के ज लोग एक जैसे दूसरे पानी को पहुचाने का काम करते हैं जैसे आज नहर करते हैं वाइट दा इंडियन गोवर्मेंट पुट बेरियर्स टू ट्रेड और फॉर्न इंब्रेस्मेंट आफ्र इंडिपेंडेंस स्टेट अन्युवां रीजन क्या बोल रहा है इंडियन के लिए इंडिपेंडेंस के बाद क्योंकि इंडिपेंडेंस के बाद अगर तुरत यह सारी चीज़ों खोल देते ना तो हमारा देश कभी डेवलप नहीं होता हमारा देश हमेशे घुलाम रहता दूसरी चीज़ों से हमने खुद को पहले डेवलप किया फिर हम 1991 में जब हो थी तो हम लेकर आए लपीजी मतलब है लिक्यूफाइट पेट्रोलियम गैस इसंट इंट इलिक दोगे कल फेल होगे अभी दूंगा कहीं तो क्या होता है लिब्रलाइजेशन प्राइबिटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन ग्लोबलाइजेशन एक चैप्टर भी है यह पोस्ट इंडिपेंडेंडेंस पढ़ लेना वाइस पार शेर डिजाइर इसका आंसर में फिरसे बताऊंगा नहीं कल मैंने वीडियो बना चुका हूं बढ़ देख लेना ठीक है दो टाइप के पार शेरिंग इतने टाइप है वो भी देख लेना नेक्स आता है हमारा थे यह पताना यह लिद्धा टाइब रिजणल लेंगे तो वनेकल्रफ प्रेसट क्या है यह बताना है वाइज वासट इपास हुआ ह्ट वहाली प्रेसेक्ट क्या होता है कि बोग किताब है जो भी चीज है वह लिखी जाएंग अब किसमें शेत्री हों में रिजनल लिए राइट इस देर स्क्रीनशॉट लेके पढ़ते जाओ एवेल्यूएट इंपेक्ट आफ प्रिंट टेक्नलोजी ओन पूर पीपल इंडिया आपको बेसिकली बताना है प्रिंट टेक्नलोजी का क्या इंपेक्ट हुआ गरीब लोग जो भारत में थे पूर पीपल इंडि अपनी बारे में इतने लगे क्यों क्योंकि मैंने जो बड़े बड़े अच्छे अच्छे काम किये नॉट कांड अच्छे अच्छे काम किये वह बाकी लोग भी पढ़ें और वह से क्या हूं प्रेरत हो मोटीबेश मोटीवेटेट हो और फिर क्या हो वह वह काम करने लगे स समझ जा रहा है थेंक ती नहीं बोलना है क्या करना है दो लोग को बुख देना है एक एफेक्ट औफ प्रिंट और पीपल इन कॉलनी इंडिया और टौन गोल्स विमन यह नीचे दिया सेम चीज़ा है जो फॉरण मुई थी सेम किचन इचन में रहे के सब लिख रहा है ठीक कि सब लिखा है पढ़ लेना एडवांस्मेंट ओफ इंटरनेशनल ट्रेड ओफ कंट्री इसन इंडेक्स टू इस एकोनोमिक प्रोस्पेरिटी एक्स्पेरिटी क्या बोल रहा है एडवांस्मेंट ओफ इंटरनेशनल ट्रेड इंटरनेशनल ट्रेड अगर किसी देश का बहु एक सिंपल से छोटी से बात बता रहा हूं 1991 में जब हमारे यहां economic emergency लगने वाली थी किस article में economic crisis तो economic emergency है article number 352 लिखने की ज़रूत नहीं है कहीं पर लेकिन है यह लग जाती लेकिन उस समय निरसमीमा राओ की government थी हमारे हैं and dr. Manmohan Singh ने क्या किया था एक नया बिल पास किया था जो LPG बोलता है जिसके नियू एकनोमिक पॉलिसी भी कहते हैं उसके बाद हमारा देश यह जो emergency लगने थी इससे बच गिया था इस आर दो पॉइंट एक बार रीट कर लेना क्या से merchants from the town in Europe begin to move countryside जाने लगे इन 17th and 18th century because of trade guilds गिल्ड क्या होता है trade guild मतलब group of people communities जो क्या करते हैं group बना लेते हैं यह कौन होते हैं merchants होते हैं यह कौन होते हैं traders होते हैं तुमका बोल रहा है पाईसा कुछ भी ठीक है trade guilds that restricted the entry of new people into the trade peasants in countryside started working for these merchants बहुत सारे जो peasants होते थे इन लोगे लिए काम करने लगे कि उनको पैसा मिलेगा वहां खेती में तो कुछ मिल नहीं रहा है यहां trade करो पैसा मिलेगा तो यह करने लगे next question answer आप दोगे when France sneezes the rest of Europe catches cold important है इस statement को लोग explain करने भी बोल देते हैं answer बताओ who among the following said this line guisipi mazini maternich ottoman bismark guisipi gary wilde ठीक है ठीक है ठीक है आंसर क्या पता है maternich which of the following which of the following is not true about our Indian language policy इन वे से कौन सी चीज़ सही नहीं है in एल्गनिग्वेज पॉलिसी ही हिंडी शाई ने्रशनल लेंग्वेज बिलकोल नहीं थ्यबर आपको धूर्ट बनाते है कर बोलते हैं बारत यह देशा जिसकी कोई national language नहीं है हिंदी जार official language समझ आ रहा है बोथ हिंदिया इंग्लिश आर आर official language yes true India has 21 scheduled languages 22 scheduled languages इसका answer only B है एसी जो नीचे वाला दिया हो गलत है only B is the answer और answer is not true तो answer is both NC sorry अगर question होता कि कौन सा सही है तो B वस सही है अगर आप से पूस्ता कौन सा गलत ने गलत हैं तो बहुत A and C are wrong हमेश्याद रखो जैसे मैंने यहां पर गलती की आप हमेश्याद रखें जब question पढ़ते हो तो नौट को underline कर ले आप से examiner बोलेगा कुछ मत गोदो गोद देना ठीक है वो यह फिम भरेगा इतना बस गोदना यह नहीं कुसी में answer लिख दिया मासाब में बोला था कल क्यों कुछ नहीं होता हो जाता है आप क्या करोगे सिर्फ not को underline कर लेना है circle कर लेना दूसरा important चीज मैं देखता हूं बहुत सारे बच्चे अभी भी black pen से लिख रहा है मत लिखो तुम अपना future काला कर रहा हो ठीक है तो काला मत लिखो आपको कौन सा पहन यूज़ करना है you only have to use रफ given neilie SHAR deepen blue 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 टीए कंशी है कि महानभी ती हरा ले आते हैं अभी से principal रहना ह्यूंग में other who said the printing press is the most powerful engine of progress and public opinion is the force that will sweep despotism away इस नौस्पर बता है क्या होगा दबान स नोस डांसर अज़ों सब्सक्कर करके बते है ठीक है कुछ भी मत दो सही बताओ I am a political party I am a political party which was formed after a split from Indian National Congress and I don't believe in dynastic succession identify me क्या बोल रहा है मैं एक political party हूँ जो इंडियन National Congress से split हुई थी मेरे अंदर कोई भी dynastic succession जैसी चीज नहीं है तो इन में से कौन सी वो पार्टी है जिसने यह सारी चीज है कहीं थी तो आप इसका आंसर देंगे जो भी आंसर है comment करके बताओ ठीक है चूज दे करेक्ट ऑप्शन आइल गिव दा हाट तो आप समझ जाएंगे कौन सा सही है ठीक है चूज दे करेक्ट ऑप्शन फॉन दे कॉलम A और B से कौन सा कॉलम सही है यह आपको बताना है ठीक है तो बिसिकली एप्सुलिस्ट एप्सुल यूटिस्ट कौन होता है अविजन अव सोसाइटी ए फॉर्म और गॉवर्मेंट अ ओप्शन जाओ हुआ है कि इतोप्यों क्या होता है दैन पहले विस्टिग क्या हुथ सफ इम्पोर्टेंट है इसी है स्ब्सक्राइब सित्व होगा कि इस इग को एन इंपोर्टन भी ठीक है नेक्स आता है in Victorian in Victorian ब्रिटेन दा अपर क्लास इरिस्टोक्रेटिक क्लास एंड बर्जुशी प्रफर्ट हैंड मेट गुट्स बिकॉज इस सारी चीज़ेंड मेट क्यों प्रफर करते हैं तो मैंने दूंको एक एग्जैंपल दिया था था थिंकिंग ऑफ बॉय एन थिंकिंग ऑफ गर्ल की थिंक भाई हो गया ठीक है मिरा भाई वहीं पर इफ अगर्ल गर्ल वोच अगर्ल अगर्ल विस्टेंग ड्रेस एज़ फर इसे कड़ें तो ऐसे भगेंगे दोनों ठीक है और वहीं उनका मूल खराब हो गया और शेट नाव आम नो मूर्दा सेंटर अब पार्टी तो यह तिंकिं सब्सक्राइब क्या होता है जितनी भी चीज़ वनाओगे सारे में डावर सिटी होंगी तो इस लिए वर मेट फ्रॉम इंपोर्ट माटीरियल अहां दा होमेड गोड्स केम तू सिम रफाइनमेंट इन क्लास मशीन मेड गोड्स वर नॉट अवेलब बैग्डम हैंडमेड ग इसक रॉप आंसर दें जल्दी से ठीक है ऑस अमन और बो रोक स्टाइब के क्रॉप होते हैं इसको ऊंपको स्ञेचिन मंदलब इनके इनके लिखे नहीं है आप खोद इनके वेश्चिन प्रॉबलम होती है कमेंट कर देना तो आंसर आपको भीज़ दूंगा था टेली वन आया था देख लेना वाई इस Greece as cradle of European civilization important and why is the nation of Britain अभी वताया था known as the long-run process what is protestant reformer protestant reformer reformation क्या होता है what was the role of Luton Matarabi just 30 दिर पहले का print culture से आया था ठीक है what role do political parties play political party concert role play करता है list down two problems political parties faces एक तो बता दिया था political succession dynastic succession और दूसरा क्या होता है money and muscle power देख लेना ठीक है with respect ways of correct them यह सारी चीज़ करना है I hope the whole video is very good for you आपको अच्छा लगा होगा maximum question from this particular question video आ सकते हैं all the best भार में जाओ